Hello friends, welcome to Smritaenglishacademy. So friends, अगर आप भी story के माध्यम से अपनी English इम्प्रूव करना चाहते हैं तो ये वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। ओके, तो इस वीडियो में सारे ज़्यादा से ज़्यादा past ke sentence देखने को मिलेंगे आपको, ठीक है। यहाँ पे पहला sentence है हमारा अ फ्यू ईयर एगो, मतलब कुछ साल पहले। I was at coffee shop, मैं एक कॉफ़ी शॉप में था, ठीक है। आगे वो बता रहा है कि मैं टेबल पर बैठा था, कॉफ़ी पी रहा था। I was sitting at the table having my coffee. मैं टेबल पर बैठा था और कॉफ़ी पी रहा था, ठीक है। तो ये भी सारे past ke sentence ही ज़्यादा से ज़्यादा इसमें आपको देखने को मिलेंगे। Okay, and I saw the most beautiful girl, और मैंने तब एक सुंदर लड़की को देखा। I had ever laid eye on, ठीक है, I have, I had never laid eyes on, ठीक है। और वो आगे बता रहा है कि और मैंने अब तक की, मतलब मैंने अभी तक ऐसी सुंदर लड़की को नहीं देखा था, ठीक है। ऑनेस्टली, ऑनेस्टली मतलब होता है ईमानदारी से। I couldn't take my eyes off her, ठीक है। सच कहूँ तो मैं, मैं उससे अपनी आंखें नहीं हटा पा रहा था। I couldn't take my eyes off her, ठीक है। ऑफ हर मतलब नहीं हटा पा रहा था। वो अपनी आई उससे उसको देखे ही जा रहा था। उसने आज तक बोल रहा कि आज तक मैंने ऐसी सुंदर लड़की नहीं देखी थी, ठीक है। आगे वो बता रहा है कि मैं उससे बात करना चाहता था। I wanted to talk to her, I wanted to talk to her, कि मैं उससे बात करना चाह रहा था, लेकिन मैं उससे बात करने में बहुत घबरा रहा था। But I was too nervous, ठीक है। नर्वस मतलब होता है घबरा, घबराना। टू टॉक टू हर, मैं उससे बात करने में घबरा रहा था, मैं उससे बात करने में नर्वस हो रहा था, ठीक है। लेकिन किस्मत ने साथ दिया, okay. But luckily fate intervened, ठीक है, उसकी किस्मत ने उसका साथ दिया, ठीक है। एज I was leaving, जैसे ही मैं जा रहा था। अब आगे वो बता रहा है कि जैसे ही मैं जा रहा था, एज I was leaving, मैंने गलती से अपना फ़ोन गिरा दिया। I accidentally dropped my phone. अब वो जा रहा था वहाँ से और उससे उसका फ़ोन गलती से गिर गया, एक्सीडेंटली ड्रॉपेड माई फ़ोन, ठीक है।
Now और उसने उठाकर मुझे दे दिया। ठीक है, उसका फ़ोन गिर गया और सामने वाली जो लड़की है उसने उसका फ़ोन उठाकर दे दिया। And she picked it up and handed it to me. ठीक है, उसने फ़ोन उठाया और मतलब मैं उठाने वाला था पर उसने उठा के मुझे दे दिया, मेरी हेल्प कर दी। And she picked it up and handed it to me, और उसने उठाकर मुझे दे दिया। ओके, आगे बात करता है वो, आगे बताता है, हमने बातचीत शुरू कर दी और घंटों बातें करते रहे। Okay, <coughs> sorry, we struck up a conversation, ठीक है, and ended up talking for hour. For hour means घंटों बातें करते रहे, टॉकिंग मतलब बात करना, we struck up मतलब बातचीत शुरू कर दी, एक फ्रेजल वर्ब है स्ट्रक। ओके, अ conversation, conversation होता है बातचीत करना, and ended up talking for hour मतलब घंटों बातें करते रहे। तो अगर आपको ऐसे किसी को बताना हो past के sentence के बारे में तो आप इस तरीके से फ्रेम कर सकते हैं। ओके, आगे वो बताता है कि from the moment on we become okay inseparable, inseparable मतलब होता है जिन्हें अलग नहीं किया जा सकता, एंड स्टार्टेड डेटिंग, उसी क्षण से, उसी क्षण से हम इंसेपरेबल हो गए और डेटिंग शुरू कर दी। इंसेपरेबल मतलब होता है जिन्हें अलग ना किया जा सकता हो। And now year later we are happily married. Now मतलब एंड और, ठीक है, एंड मतलब और, नाउ मतलब अब, ईयर्स मतलब सालों बीत गए, लेटर मतलब वो सालों बीत गए, वी आर मतलब हम लोग, हैप्पीली मतलब बहुत खुश हैं, मैरिड हैं। ओके, तो now we are happily married मतलब हमने खुशी खुशी शादी कर ली, हम शादीशुदा हैं। ओके, तो अगर बहुत ही इजी sentence थे, कुछ sentence थे ऐसे, कुछ vocabulary थी ऐसे जिसे आप यूज कर सकते हैं। अगर आप किसी past ke sentence को फ्रेम कर रहे हैं तो आपके लिए थोड़ा इजी हो जाएगा बताने के लिए। ठीक है, तो इसी तरीके, तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, इंफॉर्मेटिव लगी हो, तो एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching.